हेलो गाईज तो मैं आज आपके लिए का और वीडियो लखे आ गया हूँ जहां पे मैं बात करूंगा युवेचर इस प्लाटफर्म के बारे में युवेचर इस का ये पूरा एक कंप्लीट गाइड होगा बहुत जन्ने मेरेको बहुत सारे सवाल पुछे बहुत सारे करते हैं वह भी मैं यहां पर एक्स्प्लेंग कर लूँगा और मैं सब कुछ तो नहीं दिखांगा क्योंकि आपको पता युवेचर इस कांफिडेंसियल है जो चीज चाहिए वही चीज को मैं यहां पर सोग करूंगा ठीक है तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं बिना कोई समीर मैं यहन दिखातने हैं ऐसको आपर्गिंगी दिखातने से भी अगर मैं स्टार जैसिंग पर मारूों तो यह बोलता है कि talking is available IX दिखा रहा है तो यह क्यों दिखाता है तो चाद तो दिखा रहा है लेकिन फिर भी यहां पर नो हिट्स आपर यहां पर लिखाय है अबेल लोग काम कर रहे हैं start judging जब यह हीट आया तो 10,000 लोगों ने अगर start judging पे दबाया तो सोचिए चार हीट है तो यह 30 seconds में खतम ही हो गया होगा तो इसको पहले क्लिक करेगा पस उसी को मिलेगा पहले चार्जन को मिलेगा क्योंकि इसमें बहुत competition है जिसमें बहुत ज्यादा हिट्स आते हैं वह उसमें आपको chance मिल सकता लेकिन कम हिट्स में competition बहुत ज्यादा रहता है और गाइस 15 मिनिट के बाद यह जितना भी होगा वह सो कर लेगा ठीक है गाइस यह complete clear हो गया तो यह था गाइस पहला query गाइस जो दूसरा query है वह भी similar है उसमें बहुत जन मेरे को पूछे कि मैं अभी अगर एक task किया अभी एक hit किया तो मेरे को अभी मेरे total earnings में 100 क्यों नह refresh करता है और जो report है वो every 20 minutes को refresh करता है तो अगर आप अभी एक task कर रहे हो तो यह 20 मिनिट या 15 मिनिट के अंदर आपको show कर देगा ठीक है गाइस तो इसके लिए भी आपको panic नहीं होना है आपको task करते रहना है और एक में एक अच्छा guidance आपको दे सकता हूं कि अब भी आप task कर रहे हो एक दूसरे tab में आप देखते रहो कि आपका accuracy कितना है क्योंकि जितना आप ज्यादा आपका accuracy रहेगा उतना ही अच्छा आप कर पाऊगे ठीक है तो यह था पूरा जो अपना second query के बारे में यह बहुत ही important है आप हमेशा जब भी task करेंगे हमेशा आप देखते रही है कि आप कितना task accuracy कितना है ठीक है तो अभी चलते हैं थर्ड गुरी के बारे में तो बहुत जबने में को पूछा कि यहां पर पर्टिकुलर हीटाप्स को क्वालिफाय नहीं करने तो यह पूरा मेहनत करना पड़ेगा फिर मैं आपको बता दूं क्या करता हूं मैं क्य गाइडलाइन आपको दिख रहा है गाइडलाइन तो मैं क्या करता हूं मैं हमेशा जो भी हिटाप का क्वालिफिकेशन देने वाला हूं उसका गाइडलाइन में हमेशा 15-30 मिनिट पढ़ता हूं ठीक है 15-30 मिनिट में specifically उसका गाइडलाइन पढ़ता हूं उसके बाद मैं कंफर्टबल हो गया हूं तो गाइस मैं ट्रेनिंग दबातां है। इस जो चेश चाम करोगे द decent का मिद देगा भी देगा उसके बाद 242え क्लिक करके भी examples आप देख सकते हो तो guys preview training ये दोनों बहुत important है उसके बाद अगर आप पूरा clear आपको लगता है आप confident हो जाते हो आपको लगता है आप clear कर दोगे उसके बाद ही आप qualification पर जाओ क्योंकि qualification आपको तीन बार मिलता है और guys एक बार में बोल देता हूं ये weekly change में ह आपको next week पूरा हर दिन के लिए वो ban हो जाएगा ठीक है guys तो ये ध्यान में रखिए जितना भी ध्यान से हो सके उसको आप qualify करने का ट्राय किजिए preview और preview हो गया आपका training हो गया guideline है तो बहुत ही important है उसके बाद ही आप qualification exam दीजिए ठीक है और ये मत सोचे कि अगर मैं qualify ये ये बात एक बार सोच लीजिए अगर आप जल्दी के काम करने के लिए सोचोगे तो mostly क्या होता है ना आप आपका रहता है दिमाग में अगर मैं qualify जल्दी नहीं करूँगा तो मिस कर लूँगा तो यही हमें साथ दिमाग में रखो कि अगर मैं qualify कर लेता हूं तो मैं next time से कर करना है आपको अराम से आपको guideline पढ़के exam देना है ठीक है यह था मेरा tips and tricks अभी चलते हैं next वाला चीज में जो की है guys new marketplace तो यहां पर एक option होगा आपको दिख रहा होगा new marketplace करके तो यह बस एक अच्छा interface वाला UHRS है यहां पर सेम चीज ही दिखता है बस interface change हो जाता है तो बस यह हो गया अभी अभी मैं और एक चीज बोलने वाला हूं guys वह है guys कि बहुत जुन को यह भी login टेक के time में problem होता है कि click worker का default होता है अगर आप 8 घंटा 8 घंटा 8 घंटे के लिए वह आपको login करके रखता है जब आप login करते हो UHS में तो 8 hours के लिए आपको login करता है उसके ब अधर ही उसके बाद क्या करता है आपको sign in page दिखाता है और अगर आप उधर ही sign in पे click करते हो तो दिखाता है कि और account has been disabled and disabled ID करके कुछ दिखाता है जिससे आपको लगता है कि guys कि आपका account तो गया ही गया लेकिन वहां पे कुछ भी problem नहीं हुआ है आपको यहां पर क्या करना ही एक छोटा सा बग है guys और guys और एक problem भी होता है guys कभी कभी क्या होता है click worker open होते होते time बहुत ही slow हो जाता है तो वह वाला problem के लिए आपको बस wait करना है कुछ देर के तो mostly click worker में hits आते हैं तो 10 to 25 के अंदर महिने के हर महिने के 10 तारीक से लेकर 25 maximum अगर आप बोलो तो 15 से 25 तारीक के अंदर maximum hit आप साते हैं तो guys यह था पूरा सारे queries के बारे में मैं hope करता हूँ यह सारे queries में अच्छे से clear कर पाया हूँ guys guys अगर आपके पास और भी कुछ queries है यूहरस रिलेटर तो आप comment section पर लिखके बताइए और अगर आप अभी तक मेरे मेरे को motivation मिलता रहता है मैं हमेसा कुछ ऐसा लेकर आता हूँ जो आपको helpful हो guys और guys अगर आपको कुछ वीडियो में कुछ आप देखना चाते हो भी आप suggest कर सकते हो description में मैं उसको जरूर बनाने का try करूंगा और guys next video आने तक bye bye guys take care and guys happy earning